नमस्ते, कैसे हो? हिंदी की क्लास में Orbis School की तरफ से आपका फिर से स्वागत है। हमने लास्ट क्लास में व्यंजन य सीखा, जो कि य की लाइन का पहला व्यंजन है। हर एक वर्ग में पांच व्यंजन होते हैं, परंतु य की लाइन में सिर्फ चार व्यंजन है। उसे बोलते हैं अंतस्थ व्यंजन। अब हम य की लाइन का दूसरा व्यंजन सीखने जा रहे हैं, जो कि है व्यंजन र। य, र। आज हम सीखेंगे व्यंजन र। तो चलो सीखते हैं व्यंजन र।
व्यंजन र सीखने की शुरुआत हम व्यंजन र की कविता से करेंगे। राजा रानी रथ पर सवार, चढ़कर मिलता सुख अपार, दूर दूर तक घूमकर आए, घोड़े रथ को खींच ले जाए, घोड़े रथ को खींच ले जाए। अब हम व्यंजन र की कहानी सुनेंगे और ये कहानी है एक राजा, एक रानी, एक राजकुमार और एक राजकुमारी की। एक दिन एक राजकुमारी रात को रजाई ओढ़ के सो रही थी। सपने में उसने एक राजकुमार देखा। राजकुमारी ने देखा कि राजकुमार एक राक्षस से युद्ध कर रहा है। उसने देखा राजकुमार ने राक्षस को रस्सी से बांध दिया। इतना देखने के बाद राजकुमारी ने चिल्लाया, ममा ममा। राजा और रानी भागते हुए आए। राजकुमारी को रजाई उड़ाई और सुला दिया। बाद में राजा और रानी रथ में बैठकर रामपुर गांव की सैर करने गए। कैसी लगी व्यंजन र की कहानी? अच्छी लगी ना? तो चलो अब हम व्यंजन र से शुरू होने वाले कुछ और शब्द सीखते हैं और जो सीखे हैं वो शब्दों का पुनरावर्तन करते हैं। र से होता है राजा और होता है राजकुमार। र से होती है रानी और होती है राजकुमारी। र से होती है रजाई और होती है र से रस्सी और र से रुई, र से रसगुल्ले, र से रथ और र से रुपया भी होता है। र से होता है राक्षस और र से रामपुर भी होता है। र से होता है रस और होता है रंग बिरंगी।
It's writing time. Now we will practice writing Vyanjan र।
जैसे कि आपको मालूम है, हम व्यंजन र की राइटिंग प्रैक्टिस हमारी माई स्किल बुक में करेंगे। On page number 8181 we will practice writing Vyanjan R. On left side corner, first we will write today's date that is 15.9.20 and then we will start tracing the Vyanjan. पहली और दूसरी लाइन के बीच में एक छोटा सा कर्व बनाती हुई लाइन एंड दूसरी लाइन और तीसरी लाइन के बीच में स्लांटिंग लाइन और sleeping line on the first line. ये हो गया आपका रसे रस, रसे रथ। और एक बार लिखेंगे। क्या करोगे? पहली और दूसरी लाइन के बीच में थोड़ी सी कर्व वाली एक रेखा बनाओगे, फिर टर्न होके फिर वहाँ से एक स्लांटिंग लाइन बनाओगे जो कि तीसरी लाइन को टच करेगी और sleeping line on the first line. रसे रथ। मुझे आशा है बच्चों आपको व्यंजन र, उससे शुरू होने वाले शब्द और व्यंजन र लिखते कैसे हैं अच्छे से समझ में आया होगा। धन्यवाद।